जय Hind friends, welcome to all of you my YouTube channel way to goal. Friends, आज है 17 जून। वह 17 जून से रिलेटेड Static Gk के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पहले वीडियो में हम वे सारे डिस्कस करेंगे। वह पुनः आगे 17 जून से रिलेटेड Current Affairs के सभी क्वेश्चन डिस्कस किए जाएँगे। तो लेट्स बिगन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो के PDF फाइल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, यदि आप चाहें तो आज की वीडियो के PDF फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं आज 17 जून से रिलेटेड Static Gk के पहले क्वेश्चन की। फ्रेंड्स, वीडियो का पहला क्वेश्चन, जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि श्रीलंका में जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ हाल ही में जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बहुत ज़्यादा खबरों में रहा। आपको बता दूँ इस हवाई अड्डे को विकसित करने के लिए भारत ने श्रीलंका के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, अब भारत ने इस समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिस कारण यह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारत के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वह इंपॉर्टेंट व खबरों में होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है। तो आपको पता होना चाहिए कि जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपके श्रीलंका में है और इस हवाई अड्डे को विकसित करने के लिए हाल ही में भारत ने श्रीलंका के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, अब ये श्रीलंका में है तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि श्रीलंका से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ यह है मैप में श्रीलंका। फ्रेंड्स, श्रीलंका की कैपिटल कोलंबो व श्रीलंका की करेंसी श्रीलंकाई रुपया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ साथ आपको श्रीलंका से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ हाल ही में कुछ दिनों पहले केंद्र सरकार की योजना अनुसार नई व नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा अब लद्दाख में हाइड्रोजन ईंधन बसों को चलाने की अनुमति दी गई है, जिस कारण अब लद्दाख अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो फ्रेंड्स, इस कारण हाल ही में लद्दाख बहुत ज़्यादा खबरों में रहा। वो आपको पता होना चाहिए कि अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख बन गया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, रामगढ़ ताल झील कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में रामगढ़ ताल झील स्थित है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ हाल ही में रामगढ़ ताल झील बहुत ज्यादा खबरों में रही।
आपको बता दूँ, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने रामगढ़ ताल झील में 9.96 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, वह इन परियोजनाओं के उद्घाटन के साथ साथ इस परियोजना में 450 किलोवाट सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन भी किया है। फ्रेंड्स, इस कारण यह ताल बहुत ज़्यादा खबरों में रहा। वह खबरों में होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि रामगढ़ ताल झील कहाँ स्थित है। तो आपको पता होना चाहिए कि भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में रामगढ़ ताल झील स्थित है। तो फ्रेंड्स, अब ये उत्तर प्रदेश में है तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि उत्तर प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, ये है मैप में उत्तर प्रदेश। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ, उत्तर प्रदेश के वर्तमान चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश के वर्तमान गवर्नर आनंदीबेन पटेल, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी सारस, उत्तर प्रदेश का राज्य पशु बारहसिंगा व उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष अशोक है। फ्रेंड्स, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य होने के कारण Static Gk से रिलेटेड आपको उत्तर प्रदेश से सभी क्वेश्चन पता होने चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ साथ आपको उत्तर प्रदेश से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने वाली भारत की प्रथम महिला क्रिकेटर है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में मिताली राज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने वाली भारत की पहली महिला का रिकॉर्ड प्राप्त किया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, ये है मिताली राज जो कि एक भारतीय महिला क्रिकेटर है। इन्होंने ही हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने का रिकॉर्ड प्राप्त किया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, spirit of Kerala नामक फिल्म के निर्देशक हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि Arun Joseph spirit of Kerala नामक फिल्म के निर्देशक हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में स्पिरिट ऑफ केरल नामक फिल्म बहुत ज्यादा खबरों में रही। आपको बता दूँ, हाल ही में इस फिल्म को पीपल्स चॉइस अवार्ड से नवाजा गया है। एक बार पुनः बता दूँ, हाल ही में इस फिल्म को पीपल्स चॉइस अवार्ड से नवाजा गया है, जिस कारण ये फिल्म हाल ही में बहुत ज़्यादा खबरों में रही। वह खबरों में होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि स्पिरिट ऑफ केरल नामक फिल्म के निर्देशक कौन है। तो आपको पता होना चाहिए कि Arun Joseph spirit of Kerala नामक फिल्म के डायरेक्टर हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स, आई होप आपको आज 17 जून से रिलेटेड Static Gk के सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। अब बात करते हैं 17 जून से रिलेटेड Current Affairs की। तो फ्रेंड्स, Current Affairs शुरू करने से पहले मैं आपको डेली बोलता हूं कि मॉर्निंग में उठने के तुरंत बाद अपने लिए एक दिन का छोटा सा गोल फिक्स करें, जिससे कि आपका दिन फालतू के कामों में बर्बाद न हो। वह रात को सोते वक्त सोने से पहले एक बार अपने दिन के रूटीन पर नजर डालें व एनालाइज करें कि जो नई ऊर्जा को लेकर आप सुबह जागे थे व दिन का गोल फिक्स किया था, क्या वो दिन का गोल आप पूरा कर पाए या नहीं? जब तक आप अपने एक दिन का गोल पूरा नहीं कर पाते तो ज़िंदगी का गोल कैसे अचीव कर सकते हो? तो फ्रेंड्स, बात करते हैं 17 जून से रिलेटेड Current Affairs की। तो let's begin. Friends, आज 17 जून से रिलेटेड Current Affairs का पहला क्वेश्चन, वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सैल के निदेशक जिनका हाल ही में निधन हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, एस ए I L के निदेशक अतुल श्रीवास्तव जी, जिनका हाल ही में दिल्ली के अस्पताल अपोलो में निधन हो गया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, ये है अतुल श्रीवास्तव और ये आज तक सैल के निदेशक थे, जिनका अब दिल्ली के अपोलो अस्पताल में निधन हो गया है। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, उन्होंने 12 मार्च 2018 को एस ए I L के निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला था। फ्रेंड्स, आप क्वेश्चन को देख के माइंड में क्लिक कर गया होगा कि एस ए I L आखिरकार है क्या। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, एस ए I L का meaning steel authority of India है। एक बार पुनः बता दूँ, एस ए I L की full form steel authority of India है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ साथ आपको एस ए I L की फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में जिस राज्य सरकार ने एथलीट हिमा दास का नाम खेल रत्न के लिए खेल मंत्रालय भेजा है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में असम राज्य सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार के लिए एथलीट हिमा दास का नाम अब खेल मंत्रालय भेज दिया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको पता है ये है हिमा दास और ये एक भारतीय धाविका है और अब असम राज्य सरकार ने इनका नाम खेल रत्न के लिए खेल मंत्रालय भेजा है। फ्रेंड्स, अब असम राज्य ने इनका नाम खेल मंत्रालय भेजा है तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि असम से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, असम की कैपिटल दिसपुर, असम के वर्तमान चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल व असम के वर्तमान गवर्नर जगदीश मुखी जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू के साथ साथ आपको असम से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में शंभू एस कुमार को फिलीपींस में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, ये है शंभू एस कुमार और ये ही हाल ही में फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत अपॉइंट किए गए हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स, ये फिलीपींस में भारत के राजदूत अपॉइंट किए गए हैं तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि फिलीपींस से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, ये है मैप में फिलीपींस। फ्रेंड्स, फिलीपींस की कैपिटल मनीला, फिलीपींस की करेंसी पैसो व फिलीपींस के वर्तमान प्रेसिडेंट रॉड्रिगो दुर्तेते जी हैं। एक बार पुनः बता दूँ, फिलीपींस की कैपिटल मनीला, फिलीपींस की करेंसी पैसो व फिलीपींस के वर्तमान प्रेसिडेंट रॉड्रिगो दुतेर्ते जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ साथ आपको फिलीपींस से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, कोविड 19 को भारत की आज़ादी के बाद सामने आई पांचवी मंदी घोषित किया है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में देश का हाल चाल देखते हुए आरबीआई ने कोविड 19 को भारत की आज़ादी के बाद सामने आई पांचवी मंदी घोषित किया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, अब कोविड 19 को पांचवी मंदी आरबीआई ने घोषित किया है तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि आरबीआई से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935। फ्रेंड्स, आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में और आरबीआई के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर के साथ साथ आपको आरबीआई से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, यूएनसीटीएडी की विश्व रिपोर्ट के अनुसार भारत को प्राप्त स्थान है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में यूएनसीटीएडी ने एक विश्व निवेश रिपोर्ट जारी की है जिसमें अपने भारत को नौवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। जी फ्रेंड्स, अब क्वेश्चन को देखकर माइंड में क्लिक कर गया होगा कि यूएनसीटीएडी आखिरकार है क्या और इसे कौन जारी करता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि यूएनसीटीएडी की full form United Nation Conference on Trade and Development. एक बार पुनः बता दूँ, यूएनसीटीएडी की full form United Nations Conference on Trade and Development. Friends, आपको बता दूँ, यूएनसीटीएडी की रिपोर्ट आपका संयुक्त राष्ट्र जारी करता है। तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि संयुक्त राष्ट्र से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945। फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क व संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटेरस जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ साथ आपको संयुक्त राष्ट्र से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, robot captain Arjun को रेलवे स्टेशनों पर निगरानी तेज करने के लिए किसने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में पुणे रेलवे स्टेशन ने रोबोट कैप्टन अर्जुन को लॉन्च किया है, अब जिससे रेलवे स्टेशनों पर कोविड 19 की तेजी से निगरानी की जाएगी। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है option number B. Friends, mind में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि रोबोट अर्जुन का विस्तार क्या है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, अर्जुन की full form always be responsible and just use to be nice. एक बार पुनः बता दूँ, अर्जुन की full form always be responsible and just use to be nice है और इस रोबोट को अब पुणे रेलवे स्टेशन द्वारा लॉन्च किया गया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में सिडबी के नए निदेशक अपॉइंट किए गए हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में देवेंद्र कुमार सिन्हा को सिडबी के नए निदेशक के रूप में चुना गया है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, यह है देवेंद्र कुमार सिंह और ये ही हाल ही में सिडबी के नए निदेशक अपॉइंट किए गए हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए।
वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कोविड 19 के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए 10 दिवसीय विशेष अभियान की घोषणा की है। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं, हाल ही में राजस्थान राज्य सरकार ने कोविड 19 के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए एक 10 दिवसीय विशेष अभियान की घोषणा की है। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स अब ये घोषणा राजस्थान राज्य सरकार ने की है तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि राजस्थान से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स आपको बता दूं, राजस्थान की कैपिटल जयपुर, राजस्थान के वर्तमान चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत व राजस्थान के वर्तमान गवर्नर कलराज मिश्रा जी हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट के साथ साथ आपको राजस्थान से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आपको राजस्थान से रिलेटेड एक और जानकारी दे दूं। फ्रेंड्स आपको बता दूं, सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य और रणथंभौर वन्यजीव अभ्यारण्य आपके दोनों अभ्यारण्य राजस्थान में पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट के साथ साथ आपको राजस्थान से रिलेटेड ये दोनों वन्यजीव अभ्यारण्य भी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ वीडियो का डेली अपडेट को पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दें। फ्रेंड्स इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।